नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। कैसे हैं आप सब? तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव हमेशा की तरह जरूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत अधिक इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आप लोगों ने ऐसे ऐसे प्रश्न किए हैं मुझसे। सभी प्रश्नों के उत्तर देखती हूँ कहाँ तक दे पाती हूँ, क्या करती हूँ, सब चीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। और नाग पंचमी के लिए भी आप लोग कुछ प्रश्न किए हैं वो भी बताऊंगी। हर चीज़ ध्यान से सुन लीजिएगा, समझ लीजिएगा। तो समझ में नहीं आ रहा है कैसे बताऊं, क्या बताऊं, ऐसे ऐसे आप लोग मुझसे प्रश्न करते हैं। तो फिर भी कोशिश करती हूँ कि आज ज़मीन पे देखिए बैठ कर सोची कि आप लोगों से बातें करूँ या जो भी वीडियो बनाना है बनाऊँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। महत्वपूर्ण बातें तो नहीं बोलूँगी, लेकिन आप लोगों ने पूछा है तो सोची कि बता दूं। तो सबसे पहले दोस्तों नाग पंचमी के लिए बता दूं, नाग पंचमी का त्यौहार हम कल 9 अगस्त को दिन शुक्रवार के दिन पूजा विधि जो भी शुभ मुहूर्त है इसके लिए वीडियो तो डाल चुकी हूँ। बहुत सारे लोग उससे मतलब बोले हैं दीदी हम लोग समझ गए, सीख गए। और कुछ आप लोगों का प्रश्न है कि जैसे कुंवारी लड़कियां क्या नाग नागिन बना सकते हैं, पूजा चढ़ा सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। और गर्भवती महिलाओं के लिए भी आप लोग पूछे हैं तो जी ये सब कार्य आप कर सकती हैं, बाहर कहीं ना जाएं, घर में पूजा पाठ आप लोग कर सकते हैं। शिवलिंग की पूजा आपको नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन नाग नागिन बना सकते हैं, हर चौखट पे दरवा गेट पे बता चुकी हूँ। और लावा और दूध जो है आप चढ़ा सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चढ़ा कर आप लोग जो भगवान को प्रसाद चढ़ाइएगा, मतलब देवी देवताओं को, वो आप लोग खा सकते हैं। और जो मतलब नाग देवता के लिए चढ़ाते हैं वो इधर उधर छिड़काव कर दीजिए, पक्षी कीड़े मकोड़े खा जाएंगे। क्लियर हो गया, ये आप लोगों का प्रश्न था, तो पिछला वीडियो आप लोग चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो में तो ऐसे ऐसे प्रश्न है कि समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं, <laughs> फिर भी कोशिश करती हूँ कि बताऊंगी। तो ऐसे तो देखिए आप लोगों ने इतने सारे मतलब आशीर्वाद देते हैं और इतने प्यारे कमेंट्स लिखते हैं ना, मतलब क्या बोलूँ, स्पीचलेस हूँ। कोई वर्ड, कोई शब्द नहीं रहता मेरे डायरी में, डिक्शनरी में, और क्या आप लोगों को मैं बोल सकती हूँ। लेकिन बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से धन्यवाद कि इतना अपना कीमती समय निकाल कर और मेरे लिए आशीर्वाद स्वरूप हो या ब्लेसिंग जो भी कह लीजिए, या आप लोग इतना विश करते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस लिखते हैं, ये तो मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। वही सोची कि आज आप लोग के साथ नीचे ही बैठकर आज बात करूंगी कि इतने प्यारे मतलब मतलब ऐसे भी सब्सक्राइबर्स हैं मेरे, इतने बड़े दिल वाले, तो ये देखकर मुझे बहुत खुशी होती है। तो आप लोगों ने पूछा है, एक तो मैं बता चुकी हूँ कि मैं कहाँ की हूँ, तो बहुत सारी बहनें लिखी है, दीदी हम सिवान से हैं, हम यूपी से हम देवरिया से हैं, जानकर बहुत अधिक प्रसन्नता हुई। और आप लोगों ने पूछा है, दीदी अब सिवान के किस गांव से हैं, कहाँ से हैं? तो देखिए, गांव से नहीं हूँ, प्रॉपर सिवान की ही हूँ। सिवान में ही हमारा अपना घर बना है, गांव दूसरे जगह है, लेकिन एड्रेस वगैरह सोशल मीडिया पे देने में थोड़ा सा डर लग रहा है, फिर भी आप लोग धीरे धीरे समझ ही जाइएगा। तो ये भी बता दी, आप लोग बार बार पूछ रही थी तो वहीं की हूँ और आऊँगी तो कोशिश करूँगी आप लोगों से ज़रूर मिलूँ, क्योंकि मुझे भी बहुत अधिक खुशी हुई कि जानकर बहुत सारी बहनें मेरी लिखी हैं, माताएं लिखी हैं, और जो नहीं भी हैं बिहार या यूपी से, मतलब अदर स्टेट से जो देखते हैं मुझे, उनको भी दिल से धन्यवाद। इतने अच्छे आप लोग मेरे लिए इतने प्यारे प्यारे मैसेज लिखते हैं, समय निकाल कर इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। और अगला आप लोगों का प्रश्न है कि दीदी आप देखिए, कल एक वीडियो शॉर्ट डाली थी तो आप लोग पूछे थे कैसे बनाई है, बता दी। मैं सोचती हूँ कि बता दूँ कि सामने वाला भी अगर कुछ कोशिश करे तो कर सकते हैं। तो देखिए, मेरे घर में भी कोई था नहीं, बेटा मेरा स्कूल चला गया था और हस्बैंड तो सुबह ही चले जाते हैं। तो आदमी जैसा होता है ना, मुझे लगता है भगवान भी उसकी सहायता करते हैं और उसको हेल्प करने वाला आदमी भी मिल जाता है। जहाँ आप जाइए अच्छे लोग ही मिल जाते हैं। तो जो भी डिलीवरी मैन था <laughs> जो कुरियर लेके आया था, उसको मैं एक बार बोली कि दादा आप रुक जाइए, थोड़ा सा मैं अपना ट्राइपॉड वगैरह सेट कर लूँ, वीडियो बनाना है मुझे। तो बिल्कुल गुस्सा नहीं हुआ, बिल्कुल आप तो फोटो में देख भी सकते हैं वीडियो में, बिल्कुल बोला ठीक है ओके बोल दिया। और पैसा रुपए वो कुछ भी हमसे गिफ्ट नहीं मांग रहा था, क्यों झूठ बोली, मैं अपनी खुशी से जो भी देना था दी, कि मतलब दस मिनट तो पंद्रह मिनट मुझे लग ही गया था सब सेट करने में, और अकेले करना तो इस वजह से। तो वही मैं बोलना चाहती हूँ कि जो जैसा रहता है ना, भगवान अच्छे लोगों से भेंट भी उसको करवा देते हैं, मिलवा देते हैं। तो इतना अच्छा इंसान था कि बिल्कुल बेचारा मतलब वो परेशान नहीं हो रहा था कि ये इतना समय लगा रही है या नहीं लगा रही है, कुछ नहीं, बहुत अच्छे से करके चला गया। तो ट्राइपॉड लगा के बनाई थी, आप लोग ये भी पूछे थे। अगला आप लोगों का प्रश्न है कि दीदी यूट्यूब के बारे में बताइए कि यूट्यूब पे वीडियो वगैरह कैसे आ, मतलब अपलोड करते हैं, क्या करते हैं। तो देखिए मैं क्या बताऊंगी, आप यूट्यूब पे ही सर्च कीजिएगा, बहुत सारे टेक्निकल चैनल है, बहुत सारे इस प्रकार के भी चैनल है जो कि बताते हैं कि यूट्यूब पे क्या नियम है, क्या प्रोसीजर है, कैसे वीडियो अपलोड करनी चाहिए, कैसे एडिट करनी चाहिए, सब कुछ उसी पे है। हम लोग भी उसी से सीखे हैं, कहीं बाहर से नहीं सीखे हैं। तो उस पर इस प्रकार के चैनल्स हैं, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। ये हो गया। अगला आप लोगों का प्रश्न है, ये तो प्रश्न मैं सुनी, में बहुत बढ़िया प्रश्न है कि दीदी यूपी और बिहार का मिलन कैसे हो गया, आपकी शादी बिहार से यूपी में कैसे हो गई? तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है, बिहार यूपी में शादी होते जाते रहती है, यूपी की लड़कियों की बिहार में भी होती है और बिहार की लड़कियों की शादी भी यूपी में हो जाती है। सब अपना अपना नसीब है, जिसका जहाँ जोड़ी भगवान बना कर भेजे हैं वहाँ हो जाती है। लेकिन शादी तो मेरी यूपी बिहार से नहीं होता है। और एक चीज़ आपको हमेशा कहती हूँ ना कि लड़कियों को जैसे शादी विवाह में जब हम जाते हैं तो बहुत सारे लोग पसंद भी करते हैं, ठीक है, और शादी विवाह लगाते हैं इस रिश्तेदार के यहाँ, उस रिश्तेदार के यहाँ, वहाँ जोड़ी अच्छी लगेगी, ऐसे लोग आपस में बात करते हैं। तो मैं बोलूँगी तो आप लोग विश्वास नहीं करेंगे, लेकिन मेरी शादी बहुत सारे लोग लगा रहे थे। इसको देख के मेरे पापा को लगा ना कि मेरी बेटी की शादी बहुत ईजिली हो जाएगी, इसका तो ऐसे ही शादी हो जाएगी। ऐसे लोग देख के मतलब कहते थे कि यहाँ शादी कर लीजिए, यहाँ लड़का है, ऐसे वैसे, तो जहाँ भी देखते थे कहते थे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जिसका जो चीज़ लगता है ना कि आसान होता है और इजीली हो जाएगा, ये चीज़ तो बहुत आसान है, इस चीज़ में परेशानी थी, लेकिन ये कार्य तो हम एकदम इजीली कर लेंगे, वही कार्य सबसे अधिक भारी हो जाता है, जो कि मेरे साथ हुआ। जितना ही मेरी शादी लोग लगा रहे थे, चलते फिरते बातें कर रहे थे, तो उतना ही मेरी ही शादी में सबसे ज़्यादा मेरे पापा को परेशानी हुई। तो लेकिन जो होता है अच्छे के लिए होता है। मैं तो यही जानती हूँ कि जो भगवान की मर्जी के बिना एक पत्ता हम लोग नहीं हिला सकते हैं। तो ऐसा नहीं था जब वो कहते हैं कुछ और होता है कुछ और, तो ऐसे आप लोग को मालूम ही है, थोड़ा मेरे मायके का परिवार बहुत ज़्यादा लंबा है और मैं भी लंबी थी, तो हमारे पापा को हमेशा लगता था जो भी लड़का देखते थे कि लड़का से लंबी ना हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। उतना ज़्यादा मेरी हाइट नहीं है, फिर भी मेरे ससुराल वालों को भी डर लगता था कि बहुत लंबी है, कहीं लड़का से लंबी ना हो जाए मेरे ससुर जी को या मेरे पापा को। लेकिन जब इंगेजमेंट में सभी देखे तो ठीक है, हाइट अच्छा था, छोटी हूँ मैं, तो शादी हमारी हो गई, लेकिन बहुत मुश्किल से हुई। अगला आप लोगों का प्रश्न है कि दीदी शादी में क्या दहेज दिया गया था, आप दहेज तो लगा होगा, तो आप लोग खुद सोच के देख लीजिएगा कि अगर जॉब वाला, सरकारी नौकरी वाला, गवर्नमेंट जॉब वाला लड़का ढूंढते हैं तो उस ज़माने के ज़माने में क्या फ्री की शादी होती थी कि दहेज देना पड़ता था कि नहीं देना पड़ता था, वो खुद आप लोग समझ लीजिएगा। तो इतना इजी आसानी से नहीं हुई मेरी शादी, लेकिन हो गई, वही बहुत है। लोग भगवान की जो मर्जी रहती है अच्छा ही होता है। तो ये चीज़ आप लोग समझ लीजिएगा कि उस ज़माने में मतलब शादी कैसे होती थी या अभी भी होती है तो कितना इजीली होती है, वही चीज़ आप लोग को समझ लीजिएगा। अब मैं क्या बताऊं, बोलूँगी तो कुछ लोगों को सच लगेगा, कुछ लोगों को झूठ लगेगा, तो मतलब करके ऐसे हो गई थी। तो कुछ कोई ना कोई जैसे ना मीडिएटर रहता ही है शादी में, कोई बताता है तभी कोई करने जाता है। खुद से शादी का ऑफर बहुत कम लोगों का, मतलब उस ज़माने में तो ऐसे भी ऑफर नहीं आता था कि यहाँ कर लो वैसे कर लो, लोग बातें करते थे यहाँ कर दीजिए वैसे कर दीजिए, लेकिन कोई ना कोई मीडिएटर तो रहता ही है बीच में, जिसको कि हम लोग अगुआ कहते हैं। तो अगुआ था तो हो गई शादी। और अगला आप लोगों का प्रश्न है, दीदी आपकी शादी क्या देखकर हुई थी? आपको देखकर हुई थी या आपका स्वभाव देखकर या क्या देखकर हुई थी? तो आपको बता दूं कि देखिए, स्वभाव तो बाद में लोग देखते हैं, पहले रंग रूप, हाइट, क्वालिफिकेशन और मतलब गुण मिलना, यही सब चीज़ तो पहले देखा जाता है। बाद में आता है कि आपका स्वभाव कैसा है, आप अंदर से कैसी हैं, वो सब चीज़ें बाद में देखी जाती है। तो मेरा भी उसी तरह देखा गया, जो फोटो वगैरह जैसे हम लोग में अभी भी चलता है कि फ़ोटो पहले दिखाते हैं लड़की का। अभी तो व्हाट्सएप का ज़माना आ गया, फेसबुक, यूट्यूब, पहले कुछ भी नहीं था, फ़ोटो ही दिखाया जाता था, पसंद आए तो आगे का बात जो है हम करते थे। तो इस प्रकार से हमारी शादी हुई। और शादी कैसे हुई तो आपको बता दूं कि देखिए, हमारे पापा भी रेलवे में थे, आपको बताई हूँ, इंस्पेक्टर थे, रेलवे सर्विस करते थे, और हमारे ससुर जी भी रेलवे में ही थे, बस डिपार्टमेंट दोनों का अलग था। और वहीं से बात शुरू हुई, किसी ने बताया कि इनके लड़का का जॉब है, ऐसे ऐसे करके हमारी शादी का बातचीत चलने लगा और बहुत दिनों तक चला। मतलब बहुत कम उम्र से ही हमारे पापा जैसे बातचीत करने लगे थे। और हमारे में वैसे भी बहुत ज़्यादा उम्र करके तो शादी कोशिश करते हैं कि ना हो, लेकिन कोई मांग मांगलिक हो जाए, कोई भी प्रवरण हो जाए, तब देर हो जाती है, वरना जल्दी ही करते हैं। तो ऐसे करते करते पाँच साल शादी का मतलब बातचीत करने में पाँच साल लग गया था, फाइव इयर्स कंप्लीट हो गया था। और हमारी भी उम्र हम लोगों की, जैसे मेरे हस्बैंड की भी मेरी भी बहुत ज़्यादा उम्र नहीं थी, तो ऐसे टाइम थोड़ा कटते गया, अच्छा ही हुआ। और उसके बाद से हमारी शादी हुई। तो बता ही चुकी हूँ कि पहले डिफेंस में थे, नेवी में थे, इंडियन नेवी में, फ़ोटो भी डाली हूँ शॉर्ट वीडियो में यूनिफॉर्म के साथ। और अभी जो है स्टेट बैंक में है, एसबीआई में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है, यहीं कोलकाता में एज ए ब्रांच मैनेजर। तो सब कुछ तो बता ही चुकी हूँ। तो ये आप लोगों का प्रश्न था, सोची कि बता दूँ। और शिव जी की पूजा वगैरह आप लोग भी कीजिए, भगवान करे हर जितनी मेरी बहनें हैं, आप लोगों की तो मनोकामना बहुत सारी बहनों की पूरी ही हो रही है। आप लोग लिखती हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब दिल खुश कर देती हैं, अपनी बातें शेयर करती हैं। तो और भी बाकी वीडियोज से आप लोगों को इतने लाभ मिल रहा है, pati patni वीडियो से, दीदी हम बहुत कुछ सुधार कर लिए और हमारा लाइफ इतने अच्छे से चल रहा है। तो ये हमको तो दुआ ही मिलेगा ना, आशीर्वाद ही मिलेगा ना, अगर किसी की लाइफ अच्छे से चलने लगे, pati patni प्यार से रहने लगे, आपस में मतलब आप लोग राय से रहें। और दूसरी चीज़ क्या है कि अच्छी अच्छी आदतें आप लोग सीख गई, तो ये तो मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि आप लोग इतना सब लिख के मुझे बताती हैं, ठीक है।
और आप लोगों को जो लोग भी फल वाला उपाय बहुत अधिक कारगर मतलब अभी हो रहा है, बहुत सारे लोगों की मनोकामना पूर्ण हुई है। और देखिए मैं आपको उस दिन बताई ही, तो बहुत सारे लोग देखिए नहीं बताते हैं, कुछ लोग नहीं बताते हैं, सोचते हैं कि ऐसे तो हमारा ऐसे हो गया, हमारे में तो ये क्वालिटी थी तो हम ये कर लिए। और भगवान में बहुत अधिक मैं भी विश्वास रखती हूँ और आपको उस दिन बताई ही थी, छुपाई नहीं थी कि मैं भी दो चार मन्नत की हूँ, वो मन्नत उतारूंगी, जब पूरा करूँगी तो आप लोगों के साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। और आप लोग भी किसी भी परेशानी से जूझ रहे हैं तो फल वाला उपाय करके देखिए। और दूसरी चीज़ क्या है, माता को मन्नत करके देखिए, जो भी आपके सामर्थ्य में है, जितना आप दे सकती हैं, चढ़ा सकती हैं, दान कर सकती हैं, जिस रूप में आप माता को मन्नत कर सकती हैं, भगवान चाहेंगे, शिव जी चाहेंगे, महादेव जी चाहेंगे तो आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। तो यही सब आप लोगों के जो छोटे छोटे प्रश्न थे सभी के उत्तर आशा करती हूँ कि मिल गया। और भी आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं यूट्यूब जर्नी के बारे में और मेरी क्वालिफिकेशन के बारे में, तो आगे कोशिश करूंगी। और सैनिक स्कूल के बारे में आप लोग बार बार पूछ रहे हैं तो वो भी वीडियो कोशिश करूंगी कि जल्द से जल्द आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अधिक पसंद आएगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। धन्यवाद।